नमस्कार मित्रों आप सभी का स्वागत है मैं अचार्य एक देव आप सब कैसे हैं मुझे आशा है आप लोग सौकुसल मंगल से होंगे तो आज हम बताएंगे तुला रासी तुला लगन वाले के लिए अगस्त महा कैसा जले रहेगा आप लोग के लिए अगस्त महा में तुला रासी वाले के लिए सबसे परले हम स्वास्त के बादें बताएंगे फिर आप बेपार बिजनेस के बादें बताएंगे क्या करना है क्या नहीं करना है शाड़े चीज बताएंगे और उपाए भी बताएंगे इस मैने में यस कृति मिलेगा या आपमान मिलेगा या मान सम्मान मिलेगा या आप कहीं पिक्निब बनाने जाएंगे या कहीं आप बड़े विजनेस करने के लिए जाएंगे साड़ी जानकारी मैं आपको दूंगा तो विज जानेश exist अगर चेनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कद पर देजियें बहूत आदमी वीडियो देख्ते बूल जाते हैं लाइक और शब्सक्राइब करने के लिए इससे पहले आप जैसे ही आप देख रहे हैं तो सरपर्थम आप सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो अपने मित्रों को भी शेयर करें ताकि कौन सा वीडियो किसके काम में आ जाएगे यह उपर वाला ही जानता है तो ज्यादा वक्त ना लेते हुए अब चलते हैं अपने बिसे तुला लगन वाले के लिए के तू लगन में गोचर कर रहे हैं और गुरू और राहू यह तुला लगन वाले के लिए शत्तम भाव में पत्त्नी के भाव में विजनेश बेपार के भाव में गोचर कर रहे हैं और सुर्य और शुक्र जो ए वो दसमे भाव में गोचर कर रहे हैं कि सुक्र जो है साथ तारिक को सिंग रासी से करक रासी में आ जाएंगे और 17 तारिक को सुर्य भी सिंग रासी में चले जाएंगे कहने का कि जुलाई का महिना भी तुला रासी वाले के लिए बहुत ही अच्छा था और अगस्त भी उससे भी अच्छा होने वाला है कि बोले तो तुला लगन वाले के लिए गोल्डेन टाइम शुरू हो गया है जिसको बोलते हैं चप्पर फार के धन आएंगे वरसेंगे चप्पर फार के धन वरसेंगे तुला लगन वाले के लिए तुला रासी वाले के लिए जवर्दस्त काम्यावी मिलने वाला है बेपार बहुत जवर्दस्त चले नेट्वर्क से आप जूरे अगर आपका बिजनेस है शोसल मिडिया से जुरा हुआ है तो आपको अचानक एक से एक आफ़र आपको मिलते जाएंगे और आप करते जाएंगे जिससे कि आपका आपको धंद की ब्रकत दिन दुगुना राच चबुना होने वाला है वो इससे भी अभी भी समय बहुत अच्छा ही है देकिन इससे भी डवल होने वाला है अगस्त माह में जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे देट उसे उसे सत्रह तारिक के बाद तो और जबर्दस्त समय शुरू होने वाला है चारों तर्फा देश जहां पे आप है वहां पे भी फैदा हर जगा फैदा इस वक्त तुला लगन वाले तुला रासी वाले कहा जाए अगर मिट्टी को भी हाथ लगाए तो वो सोना बन जाएगा में कि जिसने जितना करेगा उसको उतना ही मिलेगा अगर कोई घर में बैठे हुए हैं तो उससे काम नहीं चलेगा हा थोड़ा बो तुछ ना कुछ तो सबको लेकिन अगर कि जिसका बिजनेस है है internet वरकिंग बिजनेस है शेर मार्केट में है काई इन्वेश्ट में है शारों तरफ से आपको लाब मिलने वाला है इस वक्त नेकिन माता का सेहत का ध्यान रखना पड़ेगा शास ससुर का ध्यान रखना पड़ेगा और अपना खान पान पे आप ध्यान दे नई तो हो सकता है लीवर से कोई पेट से कोई समस्या आपको हो सकता है हो सकता है आपको लंग्स में भी प्रोब्लम आ सकता है अच्छाई है तो बुराई भी होता है अगर बार आ जाता है तो वो निकासी के लिए भी रास्ता खुद वो पानी ढूंद लेते हैं उसी तरह से अगर धन आपके पास आया है तो जाने का भी रास्ता खुद दे ढूंद लेंगे दन आएगा अब दन कैसे जाएगा सरपर्थम आप कोई घर बंगला गारी बाइक जेवर आप ले सकते हैं एलक्टोनिक समान ले सकते हैं घर की फरनिचर ले सकते हैं यह सब पर खर्चा होगा और होना भी चाहिए इस वक्त आपका जो भी खर्चा होगा वो आपके सुक सुबधा में आपका खर्चा होगा नजाज खर्चा नहीं होगा थोड़ा पाटी इस टेम में पाटी पिकने के खुम मनाएंगे तुला लगनवाले तुला रासी वाले उसके बाद मान सम्मान हो सकता है अगर कोई राजनितिक में जुरा हुआ आदमी है तुला लगन है तुला रासी है राजनितिक में है तो पक्का उनका कुछ न कुछ पर मَस्तन घॉल होगा या तो सलिरी फेंगा चाओ और बृवले जोब में है तो वहां पे आनो हैं पर राख्की मिलेगा वहां पुछ दली कि Seric जिस सिटी में सहर में आप रपते हैं उस सिटी सहर से आप बाहर घुमने के लिए भी जाएंगे और इस वक्त अगर आप विदेश जाना चाहते हैं तो आप विदेश भी घुमने के लिए जा सकते हैं बुद्ध और सुज्य का यूति बुद्ध आदित्य योग भी आपको शमका देगा ये इसी लिए मैं बोला तुला लगनवाले के लिए गोल्डेन टाइम है जवर्दस्त के अगर इस बक्त आप किसी और सहाई को से बीच बीच में सेवा करते रहें तुला लगनवाले अपनी बहन के सेवा करें उनको कुछ मदद करें कि साली है ननद है कि उनको भी कुछ न कुछ गिप्ट यार देते रहने रहें इससे आपको और ज़ादा अच्छा होगा और भी ज़्यादा होगा जो मैंने बोला विमारी हो गार्याय जो भी बोला ये सब कमती होगा जब ये सब काम करेंगे शावंद मास चल रहा है भोले ववा का सिब्धरवार में जा करके अगर आप घी कपूर का दान करते हैं अविसेक करते हैं तो ब्रह्मनों को दान देते हैं इससे आपको और ज़्यादा लाब मिलेगा लाब तो मिलेगा है लेकिन उसके साथ जो कुछ बुराई भी आ रहा है तो यह सब उपाई कर लेने से वो भी बुराई खतम हो जाएगा यानि खर्चा तो होगा तो नजाइच जो खर्चा होगा इससे अच्छा वो खर्चा कहीं करें ताकि उससे दान पुन भी हो जाएगा और सामने वाले को भला भी हो जाएगा चोटी कर्या के बच्चे का फीस अगर भर देते हैं वह उसके लिए भी यह आपको बहुत जवर्दस्त लाब देगा कुल मिला के यह बोला जाए आपके धन के मामले में सुक के मामले में आपके लिए छप्पर भार के आपको कि इसी के साथ कि इस वक्त अगर आपका कोई सत्रू भी था जिस रिष्टेदार से थोड़ा अनबन भी था मतबेद भी था वो सब अभी आपका पोजिटीव हो जाएगा कि सब आपको गुनगान गाएंगे और सब को आप भी मान सम्मान करें हमानचलिसा में जूरूरा पारट करें जुद्दरवार में जाकर के सेवा करें घी कपुर का ज़रूर दान करें है इसे के साथ कि द Marshall को यह यह इऽ देता हूं अगर चैनल को लाइक और सबस्क्राइब नहीं किये तो हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दिजिए इतना तो हक मेरा बनता है अगर अच्छा लगे तो सुपर थैंक्स के माध्याम से आप हमें भी कुछ दे सकते हैं इसी के साथ आप सब अपना ख्याल रखें फिर नेक्स्ट विडियो अपलोड होगा फिर उसमें मिलते हैं रादे रादे